दोस्तों, जैसे ही गर्मी का माहौल ख़त्म होता है, उसके बाद बरसात का मौसम चालू हो जाता है। जब बरसात का मौसम चालू होता है तो चारों ओर एक हरियाली छा जाती है और बहुत ही सुहावना मौसम लगना, लगने लग जाता है। चारों ओर का वातावरण एकदम से सुहावना लगने लग जाता है। और जब बारिश होती है तो सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है, एक अलग ही खुशी का माहौल रहता है। परंतु इसके अलावा दोस्तों, जब बारिश होती है तो लोगों को खुशी होती है, परंतु इसके साथ साथ एक और दुखों का पहाड़ भी टूट पड़ता है। दोस्तों, बात कर रहा हूँ मैं आकाशीय बिजली की। बरसात के मौसम में अक्सर आकाशीय बिजलियाँ गिरती है और जिससे बहुत सारे नुकसान होते हैं, बहुत सारी बड़ी बड़ी इमारतें पूरी की पूरी धराशायी हो जाती है बड़े बड़े पेड़ टूटकर नीचे गिर जाते हैं। दोस्तों, ये सब होता है आसमी, aasmani bijli के कारण। अब ये बिजली क्यों गिरती है, किस किस प्रकार से इससे बचा जा सकता है, इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा मैं। तो इस वीडियो में बने रहिए मेरे साथ अंत तक। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, आकाशीय बिजली के बारे में सबसे पहले 18वीं शताब्दी के महान वैज्ञानिक benjamin_frenklin ने इसके बारे में बताया था। दोस्तों, जो बेंजामिन, benjamin_frenklin वैज्ञानिक थे, आकाशीय बिजली के बारे में सबसे पहले शोधकर्ता वही थे और उन्होंने बताया था कि आकाशीय बिजली में electric power होती है, जो अगर कहीं पर गिर जाती है तो वहाँ पर बड़ा सा होल बना देती है, या फिर अगर किसी इंसान के ऊपर गिर जाती है तो उसकी मौत भी हो सकती है। दोस्तों, आंकड़े के हिसाब से देखा जाए तो हर साल 250 लोगों की मौत आकाशीय बिजली के कारण हो जाती है। दोस्तों, अब बिजली किस प्रकार से बनती है तो आसमान में जब समुद्र का पानी हवाओं के साथ ऊपर जाता है आसमान में, तो वहाँ पर जो नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज रहते हैं, ठंडी और गर्म हवाएं रहती है, आपस में जब टकराती है तो उसमें एक घर्षण पैदा होता है। उसी घर्षण के कारण जो बिजली है वो बनती है और जो छोटे-छोटे कण रहते हैं उन, उनके अंदर घर्षण के कारण एक आवाज़ उत्पन्न होती है, जिसके कारण बहुत सारी बहुत तेज़ गड़गड़ाहट होती है। दोस्तों, अगर यह aasmani bijli कहीं पर गिर जाती है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा नुकसान कर देती है। किस कारण से गिरती है तो बात करते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा कि गांव में जो, अ, मॉनिटर लिजर्ड की प्रजाति रहती है, जिसे गांव में गोयरा के नाम से जानते हैं, चंदन गोयरा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह जो मॉनिटर लिजर्ड की एक प्रजाति होती है, छोटा सा जानवर रहता है इतना सा, लेकिन बहुत ही खतरनाक जहरीला जानवर रहता है। दोस्तों, अगर यह किसी इंसान को काट लेता है तो पल भर में उसकी मृत्यु हो जाती है। दोस्तों, यह जिस पेड़ पर रहता है उस पर 100% बिजली गिरने के चांस रहते हैं। दोस्तों, आपको कहीं पर ऐसा जानवर दिख जाए मॉनिटर लिजर्ड का, जैसा कि आप मोबाइल स्क्रीन में देख पा रहे हैं, ऐसा जानवर अगर कहीं पर दिखता है तो आप उस एरिया से दूर रहे। जब बारिश के मौसम में बिजली गिरने की संभावनाएं बढ़ रही हो तो आप वहां पर ना जाएं। दोस्तों, बिजली क्यों गिरती है तो इसका सबसे बड़ा कारण ही यही है कि ऊपर जब आसमान में पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आपस में टकराती है तो बिजली गिरती है। अब इसे कैसे बचा जा सकता है? दोस्तों, आप जब आसमान में aasmani bijli गिरती है तो आप खुले में ना रहें, किसी छोटे से मकान में आप छिप जाएँ। दोस्तों, जो बड़ी इमारतें रहती है उस पर बिजली गिरने के सबसे ज़्यादा चांस रहते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि जो वो जानवर रहता है उस पर सबसे ज़्यादा बिजली गिरती है। जो पेड़ों के अंदर रहता है, आपने देखा होगा बड़े-बड़े पेड़ टूटकर नीचे गिर जाते हैं, तो वो उसी के कारण गिरती है बिजली उन पर। जिस जिस पेड़ में वो जानवर रहता है उसी पेड़ में अधिकतर बिजली गिरती है। और दोस्तों, इसके अलावा एक बिजली, एक आकाशीय बिजली में इतना पावर होता है जिससे 100 वाट का अगर हम बल्ब चलाएं, 100 वाट का बल्ब, तो तीन महीने तक हम आराम से बल्ब को जला सकते हैं, इतनी पावर आकाशीय बिजली में रहती है। दोस्तों, जब आकाशीय बिजली गिरती है तो किसी इंसान के ऊपर जब गिरती है तो जिस जगह से वो गिरती है और जिस जगह से वापस जाती है उसके बीच में एक टेटू के आकार की आकृति बन जाती है, जैसे कि पेड़ की जड़ों के आकार, उसी आकार की आकृति बनाकर चली जाती है। दोस्तों, इससे हर साल ढाई सौ लोगों की, कम से कम ढाई सौ लोग आकाशीय बिजली की वजह से मारे जाते हैं। तो दोस्तों, अब कैसे बचना चाहिए? तो आप अगर गांव से है तो किसी बड़े पेड़ की छांव में ना छिपें। अगर बारिश कितनी ही तेज़ हो रही है तो आप जल्द से जल्द किसी मकान में चले जाएं। किसी बड़े पेड़ के नीचे आप शरण ना लेवें, क्योंकि बड़े पेड़ पर भी बिजलियां ज़्यादा गिरती है। इसके अलावा बात की जाए बड़ी इमारतों पर, तो आप बड़ी इमारतों की छतों पर ना जाएं, क्योंकि वहाँ पर भी बिजलियाँ गिरती है। अब बात की जाए जब आप बारिश के मौसम में कहीं से आ रहे हैं तो नंगे पैर या फिर नंगे बदन कहीं कहीं पर ना जाएं, क्योंकि नंगे पैर और नंगे बदन में ऐसी आवेश उत्पन्न हो जाता है, ऐसी जो है कॉम्बिनेशन उत्पन्न हो जाता है जिससे उस पर बिजली गिरने के चांस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। इसलिए आप कहीं पर आ रहे हैं तो जूते चप्पल पहन के रखें, शरीर पर कपड़ों को ढक लें तो काफ़ी बेहतर रहेगा। और जल्द से जल्द किसी बिल्डिंग में छुपने की कोशिश करें। और किसान भाइयों, इसके अलावा आप खुले मैदान में बिल्कुल ना रहें, क्योंकि आपने देखा होगा जंगलों में बहुत ज़्यादा बिजलियाँ गिरती है, पेड़ों पर बहुत ज़्यादा बिजलियाँ गिरती है। दोस्तों, बरसात का मौसम अभी चालू हो चुका है, तो आप इन बातों का खास तौर पर ध्यान रखें। और आपको एक बार फिर से मैं बता दूं कि जो benjamin_frenklin थे, अट्ठारहवीं शताब्दी के सबसे महान वैज्ञानिक थे, जिन्होंने पहली बार आकाशीय बिजली के बारे में बताया था। सबसे पहले शोध किया था कि आकाशीय बिजली में electric power रहती है, जो कि जब भी आकाशीय बिजली ज़मीन पर गिरती है तो वहाँ पर बड़ा सा होल बना देती है, या फिर इंसानी बस्ती में अगर गिर जाती है तो बहुत सारे लोग इससे मारे जाते हैं। दोस्तों, वैसे तो इसे लोग मारे नहीं जाते हैं, परंतु अगर ज़्यादा देर तक खतरनाक बिजली गिर जाती है तो उससे मौत भी हो सकती है। दोस्तों, यह थी कुछ जानकारी, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। धन्यवाद।